तो हलो दोस्तों कैसे आप सो विल्कम तो माई यूट्यूब चैनल कला यातरा मेरा नाम है ब्रिजेस आज हमारा गो करना में सेकेंड डे है और हम गये थी याना केव और कल कभली वीडियो अगर आपने नहीं देखी तो जाके देखें बहुत ही मज़ेदार है ब्यूटिफु किसे गए थे तो अभी हम स्कूटी अपनी वापस करेंगे और वहां जाके हम फिर करने वाले है टेक्सी और आज का हमारा जो प्लैन है वह आगे जाके मैं आपको बताता हूं बाइबाइब जारी है जोदीत पहलवान है यह रास्ताबाद भेंकर है इतना चड़ाई इतने म आपस कर ले तो अभी हम ब्रेकफर्स्ट करने जा रहा है यार क्योंकि निकलने से पहले ना ब्रेकफर्स्ट करना बहुत जरूरी है क्योंकि खाली पेट घूमने में मज़ा नहीं आथा फिर से हम वहीं आये जहां कल हमने ब्रेकफर्स्ट किया था तो अभी हमने मगाया तो मैं आगे बैठने वाला हूँ और अभी हम सबसे पहले जाने वाले हैं मेजन फोट और दिखाता हूं मैं आपको कैसे जगह है क्या बात है तो अपन लोग निकल गए है अब बग यहां गो करना से बाइस किलो मेंटर का डिस्टेंस है यहां से और आपका नाम क्या विया अपने गनेश भाई है जो हमें लेकर जा रहे है ओ माय गॉड और यसा चड़ाई चड़ाई हो रही है असे खतरना की लग रहा है ब है कि मतलब हम वैसे गाड़ी में लोकल शॉंग वांग बजा रहे हैं मजे ले रहे हैं अब ही हम नेशनल हाइवे 66 पे हैं कल हम इधरी से आय थे जब हम याना के जा रहे थे तो और यह हाइवे इतना खुबसूरत है ना में को बहुत ही प्यारा लगा बहुत ही सुन्दर है आगे अभी हम चलते हैं तो दिखाता हूं मैं आपको कैसा है यहां से स्टार्ट हो गया फोल लेन और यह हाइवे बहुत ही पुसुरत है है और अंदर जा रहे हैं अभी हम पहुंचने वाले फोर्ट और अंदर ऐसे अलगी रोड हो रहा है मतविर है यह जंगल जंगल सो हो रहा है यार इदर तो क्या बात है तो सामने फोर्ट दिख रहा है और हम पहुंच गया है यह देखो यह किता मस्त दिख रहे हैं तो तो पूरा वाल पर ऐसे घास घास सी लगई होती है सबसे इंट्रेस्टिंग चीस लग रही है मैंको दूद्द और सुक्राओं चारो तरफ पुर्फ ग्रीन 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 वह ओर यह रही हमारे जोदी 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 क्या वाद गुंज रही है वाज और यहां पर ऐसे बूर्ट लगा हुआ तो यहां पर इस फोर्ट के बारे में थोड़े बहुत चीजे लिखी हुई है जो भी डीटेल है क्या बादा बहुत ही खुबसूरत लग रहा है और अभी हम अंदर जा रहे हैं तो 608 से 604 के टाइम के उसके बीच में बना है अलगवाए 11 एकड़ के आसपास एरिया में बना हुआ है और आज धूब भी बहुत तेज है यार आसे और अभी हम अंदर जा रहे है देखते हैं जैसा भी होगा यहां पैसे गेट है यहां से इंट्री है और पैसे लग तो बहुत ही खुबसूरत रहा है यह मज़दारी ही वील हो रहा है यहां पर है यहां से करता है सांदार नजारा यार पूरे फोर्ट से ऐसा है दूर तक पुरा जंगल जंगल पहाड़ी दिख रहे है और बहुत ही खुबसूरत है यहार यह तो यहां पर दिखो एक कुवा है यार बहुत बड़ा सा कुवा है और पूरा पानी भी है अभी इसमें यार पूरा जाली वाली से लगा के ढख रखा है झाली से लगा है तो अब ही हम उपर आ रखे हैं और यहां से चोटा सा यह बना हुआ इसमें से ऐसे व्यू का देखा क्या वाद है पूरा यहां से बहुत ही सुन्दर दिखला है यहां से दिखाताँ मैं आपको क्या कर नजारा क्या वाद है यह यह देखो वहां जोती लब भी घुम रहे है यह और यह देखो दूर तक पुरा वादियां दिखने में अब बादलों को देखके तो और ज़्यादा खुसूरत लग रहा है अब बावरे गरम ही हो गया खतरना कैसे चल चल के दूब भी बहुत ते जाए तो यह बहुत बढ़िया फोट है वाद वैसे जैसे फोटोग्राप्स वगरा हमने देखा था तो हमें लगा था एक सिंपल सा फोट है बढ़ का जैसे जो यहां का आर्किटेक्ट्चर है और प्लस जो यह घास वगरा उगी है ना जैसे पीछे भी दिख रहा है पुरे वाल पर ग्रीन घ्रास लगास है तो यह एक्सपरिमेंटल फोटोग्राफी और एक्सपरिमेंटल वीडियोग्राफी के लिए बहुत अच्छी तो यब हमें फोर्ट के बैक साइड में है और यहां से देखो पूरा ऐसे बैक ओर का उत्तों स हो रहा है और अभी हम यहां से वापस जाएरे है और बीकाइन human की आऻसा थी यह तो बहुती इसा सुनाई दे रही है यह इसमें परम्स आपको यहां पहले पानी भरा रहता था पर ने कभी देखा हो गए सुना भी होगा फोट पानी होता था पर नोगा तो यह था बाइ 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 बाइगोड बोचादगर हुगे है आई मेज आ घातना की गधाई जाए